सुगंदा और वेल्कम चू प्राउड हो में का सुगंदा फ्रेंड्स आज की वीडियो एक रिव्यू वीडियो होने वाली है तो बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट आता है पतन जली का जो की है बादाम पाक उस बादाम पाक के लिए मैं आपको एक रिव्यू शेयर करने वा प्लास्टिक कंटेनर में यह आता है और यह जो पैक मैंने पर्चेस किया था यह पैक जो है यह 250 ग्राम का पैक है as you can see here 250 ग्राम का पैक है प्लास्टिक की पैकेजिंग है एर टाइटी होता है मतलब इसमें एर वगरा नहीं जाती तो यह जल्दी से खराब नहीं होता और आ इसका 130 रुपीज है मैंने फ्रेंड्स यह पतंजली के स्टोर से बाई किया है तो यह लोग MRP पर ही वैसे तो देते हैं 130 रुपीज का ही पड़ा बड़ अगर आपके इसके पर्मनेंट मैंबर्स है तो फिर इनका एक कार्ड बनता है मेंबर्शिप कार्ड उस पर आपको 5% is- दिसकांट मिलेगा जो इनके कार्ड में आ चाता है ठीक है फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो यह इसमें जो इनग्रीडीयंट्स है वो आप देख सकते हो पाउडर आफ बडाम का मिश्री है केसर है जावित्री है जाइफल है सोंट है काली मिर्च है पीपल है दालच तो बहुत ही अच्छी अच्छी इंग्रीडियंट्स है जो कि हम लोग सरदियों में वैसे भी खाते हैं तो यह मुझे बहुत अच्छा प्रोड़क्त लगा इसमें अगर आप सपोज कुछ भी एक ऐसा लेना चाहते हैं जो कि एनरजी के लिए आपके इनर स्ट्रेंथ के मतलब अगर आपको जैसे यह एक तरीके से पॉष्टिक रसायन देखो यह थोड़ा सा आपको हेल्थ एनरजी देने वाला एक ड्रिंक बनता है इसको यूज करके इसमें आपको क्या करना है 10-20 ग्राम को एक ग्लास मिल्क में आपको मिक्स करके नाइट में आप लेलो या द स्मेल नहीं होती है एक्चुली इसमें बहुत सारे एस इंग्रिणेस जैवित्री है जाइफल है वह आप ऐसे खाओगे ना तो इसकी स्मेल आपको हो सकती है थोड़ा सा दूद में लगे बट ओवरॉल यह बहुत अच्छा प्रोड़क्ट है और इसकी जो कंसिस्टेंसी मे आता है ठीक है ठीक है इसको आपको क्या करना होता है दूद में मिक्स करके और खाये और इस तरीके का ब्राउन लाइट ब्राउन गलर का यह पाउडर है इसी में सारी चीज़े मिक्स हैं बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट है अगर आप दिन भर में कोई ऐसा हैल्दी अगर आप खाएंगे तो वन मन्त हराम से जल जाएगा अगर रात में आप नाइट में दूद के साथ लेते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि इसको यूज़ करके देखिए एक बार जरूर अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए तो अगर य तेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूलेगा ऐसे ही आपको वीडियो मिलते रहेंगे तो अपने घर में रहिए हैल्दी रहिए हैपी रहिए